नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक कहानी सुनाऊँगी, एक शेर और एक चूहे की कहानी। तो सुनते हैं कहानी, शेर और चूहा। एक समय की बात है, एक शेर था। वह एक घने जंगल में रहता था। एक दिन वह एक बड़े से पेड़ के नीचे सोया हुआ था और वह खर्राटे मार रहा था। अचानक वहाँ एक चूहा आया और उसने शेर के शरीर पर ऊपर से नीचे उछल कूद करनी शुरू की। चूहे की उछल कूद से शेर की नींद टूट गई। वह जाग गया। उसे बहुत गुस्सा आया। उसने चूहे को अपने पंजों में पकड़ लिया। वह चिल्लाया, मूर्ख चूहे, मैं तुम्हें खा जाऊँगा। चूहा डर गया। वह बोला, नहीं नहीं, मुझे मत खाओ, मैं तो एक छोटा सा चूहा हूँ, मुझे खाकर तो तुम्हारा पेट भी नहीं भरेगा। मुझे छोड़ दो, मैं किसी दिन आपके किसी काम आऊँगा। शेर को चूहे को देखकर दया आ गई। उसने कहा, ठीक है, तुम जा सकते हो। चूहा वहाँ से चला गया। एक दिन शेर एक शिकारी के जाल में फंस गया। वह ज़ोर से गुर्राने लगा और चिल्लाने लगा, बचाओ बचाओ। शेर की आवाज़ सुन के चूहा दौड़ा दौड़ा शेर के पास आया। उसने देखा, अरे शेर तो मुसीबत में है, वह तो जाल में फंसा हुआ है। उसने अपने पैने दांतों से जाल को काट दिया। शेर जाल से बाहर निकल गया। अब वह आज़ाद था। शेर बहुत ही खुश हुआ। उसने चूहे को धन्यवाद किया और शेर और चूहा बहुत अच्छे मित्र बन गए। तो कैसी लगी कहानी? अच्छी लगी ना? धन्यवाद।